पुण्यार्जक हैं संस्कार सागर पंचबलयति इंदौर।
पत्तम यत्र विहायसी प्रविपुले स्थातुं क्षणं नाक्षमं तत्रास्ते गुणरत्नरोहणगिरि यो देवदेवो महान। चित्रं नात्र करोति कस्य मनसा दृष्टापुरे श्रीपुरे सश्रीपासु जिनेश्वरो विजयते दिग्वाशिषां शासनम। अंतरिक्ष पार्श्वनाथ भगवान की जय। श्रीपुर के पार्श्वनाथ भगवान। हर युग में व्यक्ति से दो प्रकार के कार्य होते हैं। एक कार्य अच्छा होता है और एक बुरा होता है। अच्छे कार्य को पुण्य कहा जाता है, बुरे कार्य को पाप कहा जाता है। बुरे काम अनैतिक आचरण का नाम पाप होता है और ऐसा अनैतिक आचरण हिंसा, झूठ, चोरी, कुशील और परिग्रह, ये पांच रूप में हमारे सामने आते हैं। हिंसा ने चौरेभ्य मैथुन सेवा परिग्रहाभ्याम च पाप प्रणाली काव्य वृत्ति संजस्य चारित्रम। हमारे यहाँ पापों की निवृत्ति का नाम चारित्र है। तत्वार्थ सूत्र के सातवें अध्याय में एक सूत्र सबसे पहला कहा है, हिंसा निर्तस्ते या ब्रह्म परिग्रहेभ्यो विरतिर्व्रतम। इन पांच पापों से विरत हो जाने का नाम, इन पांच पापों से रति न करने का नाम ही हमारे जैन आचार्यों ने व्रत कहा है, चारित्र कहा है। वह चारित्र दो प्रकार का होता है, एक सकल चारित्र के रूप में होता है और एक विकल चारित्र के रूप में होता है। सकल चारित्र मुनि लोग पालन करते हैं, जिन्हें महाव्रत कहते हैं, अहिंसा, सत्य, अचौरी, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह के रूप में माना जाता है। लेकिन जो श्रावक होता है, जो कि आंशिक रूप में अनु के रूप में पालन करता है, वह अनुरूप में पालन करने के कारण से उसे कहते हैं अणुव्रत। और ये अणुव्रत अभियान एक समय हमारे यहाँ चलाया गया था। उस अणुव्रत अभियान का परिणाम हमारे सामने ये बात आती है कि हर श्रावक, हर गृहस्थ के लिए अनुवृत्ति होना बहुत जरूरी होता है। वह अगर मान लीजिए अणुव्रत का मतलब हम ये कह सकते हैं कि जैसे कोई भी व्यक्ति दिन और रात में नहीं खाता है, दिन और रात नहीं खा सकता, सोने के बाद कोई भी व्यक्ति खाता नहीं है, लेकिन अगर वह ये तय कर ले कि हम रात्रि में इतने बजे से इतने बजे तक नहीं खाएंगे, तो उसका अणुव्रत हो जाता है। दस लाख सब्जियों में से दस लाख प्रकार की सब्जियां हैं, उन दस लाख प्रकार की सब्जियों को कोई व्यक्ति खा नहीं सकता है, लेकिन अगर वो नियम ले ले कि हम सौ से ज़्यादा सब्जी नहीं खाएंगे तो उसका अणुव्रत हो जाता है। तो इन अणुव्रतों का नाम हमारे यहाँ बड़ी सहजता में पलने का होता है और हमारे आचार्यों ने यही कहा है कि पांच पाप से आप निवृत्ति हो जाएं तो इसका सबसे बड़ा आपका धर्म यहीं से शुरू हो जाता है। क्योंकि चारित्रम खलु धर्मो का अर्थ ये होता है चारित्र ही धर्म है, और चारित्र धर्म वहीं पर होगा जहाँ पर हम अपने जीवन को बदलने की कोशिश करेंगे और गलत कार्य से, बुरे कार्य से, अनैतिक कार्य से जब हम पीछे हट जाएंगे तो चारित्र की दिशा में, सदाचार की दिशा में एक कदम हमारा निश्चित तौर पर आगे बढ़ेगा। सदाचारी वही होता है जो व्यक्ति अपने जीवन में पापों से दूर हट जाए, क्योंकि किसी भी व्यक्ति ने हिंसा को सदाचार नहीं कहा है। झूठ बोलने वाले को सदाचारी कभी नहीं कहा जाएगा। चोरी करने वाले व्यक्ति को तो कोई कभी सदाचारी कह ही नहीं सकता है, चाहे वो टैक्सी की चोरी करे, चाहे वह घर की चोरी करे, चाहे वह बाहर की चोरी करे, कहीं की भी चोरी करे। और कुशील अश्लील हरकतें करने वाले व्यक्ति को कभी अच्छा नहीं माना जाएगा। और इसके साथ साथ आवश्यकता से अधिक वस्तु रखने वाले तो कभी श्रेष्ठ माने ही नहीं गए हैं। ऐसी परिस्थिति में हम ये कह सकते हैं कि चारित्र ही हमारा सबसे बड़ा धर्म है, और चारित्र धर्म है तो चारित्र धर्म भी हमारा पांच पापों से, पांच गलत कामों से, पांच अनैतिक आचरणों से जब हम विरक्त हो जाएंगे तभी सच्चे धर्मात्मा कहलाएंगे, अन्यथा सच्चे धर्मात्मा नहीं हो सकते हैं। यह हमें तय कर लेना चाहिए। इसलिए चारित्र ही धर्म है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे संस्कार सागर पंचबलियती इंदौर।